नमस्कार, द पब्लिक में आपका स्वागत। साल के अंत में गुजरात विधानसभा चुनाव की आहट के बीच हम आप तक गुजरात की राजनीति का इतिहास और उसके तमाम किस्से पहुंचाने के लिए अपनी ये ख़ास सीरीज चला रहे हैं, जिसके पहले अंक में हमने आपको गुजरात के विधानसभा चुनाव की शुरुआत से लेकर के और अभी जो वर्तमान विधानसभा का सत, विधानसभा चल रही है वहाँ तक के एक एक करके मुख्यमंत्रियों के बारे में थोड़ा सा बताया था कि मुख्यमंत्री कब कौन बना। इसके अलावा हमने आपको ये बताया था कि गुजरात की नींव कैसे पड़ी। आज के इस अंक में बात गुजरात के पहले मुख्यमंत्री की, जिनका नाम था Jivraj Narayan Mehta. आज के अंक में हम Jivraj Narayan Mehta के बारे में विस्तार से जानेंगे और साथ ही जानेंगे पहले विधानसभा के चुनाव, दूसरे विधानसभा के चुनाव और उस समय के राजनीतिक समीकरण और उस समय की सियासी चालों के बारे में। शुरुआत हम करते हैं जीवनारायण Jivraj Narayan Mehta के जीवन से। 29 अगस्त अठारह को अमरोली कस्बे में इनका जन्म हुआ। इनके तब ये बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा हुआ करता था। बड़ौदा रियासत में ये अमरोली आया करता था। इनके जो पिता थे वो व्यापारी थे। जीवराज शुरुआत दौर ने शुरुआती से शुरुआती दौर से ही, चूँकि हालांकि वहीं इनकी प्राथमिक शिक्षा हुई, इसके बाद ये चूँकि पढ़ने में तेज़ थे, फिर आगे ये इन्होंने मुंबई के ग्रांट मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस की डिग्री ली। उस उस समय यूनिवर्सिटी के जो पुरस्कार थे उसमें आठ पुरस्कार दिए जाते थे। आठ में से सात पुरस्कार एमबीबीएस में इनको डॉक्टरी की पढ़ाई के दौरान इनको सात पुरस्कार इनके हिस्से में आए थे। इसके अलावा जो आठवां पुरस्कार था उसमें भी आधा इन्हीं का हिस्सा था। दरअसल वो आठवां पुरस्कार संयुक्त रूप से दिया गया था और जो संयुक्त रूप से दूसरा भागीदार था वो इन, कोई और नहीं बल्कि इनका ही हॉस्टल का रूममेट था। तो मतलब ये कि उस आठ में से साढ़े सात पुरस्कार इनके हिस्से में आए, आठवां भी इनकी भागीदारी में ही रहा। इसके बाद फिर ये टाटा की जो छात्रवृत्ति थी उसके लिए जो दो लोग चुने जाते थे उसमें से एक ये थे और इसके बदौलत वो अपना आगे की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड चले गए। 1909 से 1915 तक वो इंग्लैंड में रहे। वहाँ उन्होंने अपनी एमडी की पढ़ाई कंप्लीट की। एमडी की पढ़ाई में भी वो वहाँ अव्वल रहे और गोल्ड मेडल हासिल किया। इसके अलावा जब वो इंग्लैंड में थे तो उन्होंने वहाँ पर Indian Association बनाया था और जब फिर इसके बाद 1915 में इनकी भारत वापसी होती है, उस समय देश में स्वतंत्रता आंदोलन चरम पर होता है, स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा होता है, ये स्वतंत्रता के आंदोलन में लग जाते हैं और वहाँ से ये आते हैं गांधी जी के संपर्क में। गांधी जी के संपर्क में आने के बाद गांधी जी के इनके साथ विश्वास जमता है और विश्वास इस कदर जमता है कि ये गांधी जी के पर्सनल डॉक्टर हो जाते हैं।
बड़ौदा में ये सक्रिय रहते हैं। बड़ौदा में रहते हुए ही इनकी मुलाकात होती है हंसा मेहता से। हंसा मेहता वहाँ के दीवान की बेटी थी। फिर 1924 में हंसा मेहता और जीवराज मेहता का विवाह होता है। उस समय लव मैरिज और अंतरजातीय शादी, जिसका खूब विरोध होता है, बावजूद इसके ये विवाह होता है। हंसा मेहता भी एक अलग पहचान रखती थी, एक अलग शख्सियत है हंसा मेहता। हंसा मेहता कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के उन पंद्रह महिलाओं में शामिल थी जिन्होंने संविधान को, जो संविधान का मसौदा था उसको तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके अलावा उन्होंने भारत में महिलाओं की समानता और न्याय के लिए आवाज़ उठाई, उनकी वकालत की। इसके अतिरिक्त यूएन, जो यूएन का universal human right charter drafting committee बनी थी, उसमें भी, उसकी भी ये मेंबर थी। 1948 में ये कमेटी बनी थी, जिसके जो इनका योगदान था, इसके चलते इनको उन्नीस सौ उनसठ में पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था। फिर भारत जब आज़ाद हुआ, आज़ादी के बाद राज्यों का जब पुनर्गठन हुआ तो उसमें 1948 में इनको बड़ौदा रियासत का ये जो जीवराज मेहता थे वो बड़ौदा रियासत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। कई, इसके अलावा उन्होंने कई अहम पदों पर सेवाएं दी। गुजरात में आ, साल 1960 में गुजरात बनने की नींव पड़ी थी। कैसे पड़ी थी ये हमने आपको पिछले अंक में बताया है, अगर आपने नहीं सुना है तो आप वो अंक उस एपिसोड को देख सकते हैं। दरअसल महागुजरात आंदोलन चला 1956 में उसकी शुरुआत हुई। छप्पन से लेकर के चार साल में जब गुजरात महाआंदोलन चलता रहा तो ये चार साल के बाद 1960 में बॉम्बे प्रेसिडेंसी से अलग होकर के दो राज्य बने, एक जो मुंबई, एक जो बॉम्बे बना और दूसरा गुजरात बना। गुजरात की नींव 1960 में पड़ी और फिर यहाँ से ये पहले मुख्यमंत्री ये बने अप्रैल 1960 में। फिर ये सितंबर उन्नीस तक इन्होंने बतौर मुख्यमंत्री काम किया। इसके बाद उन्नीस में इनको अपने अपना पद छोड़ना पड़ा। फिर ये यूके में भारत के हाई कमिश्नर बनाए गए और वहाँ पर ये उन्नीस तक रहे थे। फिर 7 नवंबर 1978 को इनका निधन हुआ। ये तो था इनके जीवन का वो पहलू जो इनकी शिक्षा दीक्षा और उनके कुछ क्रियाकलापों से जुड़ा रहा। इसके अलावा जो जीव नारायण Jivraj Narayan Mehta थे, उनका आ, उनका जो योगदान था उसको गुजरात के विकास की नींव के तौर पर देखा जाता है। दरअसल जो जीवराज मेहता थे उन्होंने गुजरात में विकास की नींव रखी। उनको बड़े-बड़े संस्थानों को बनाने का न केवल शौक था बल्कि उसमें वो खूब रुचि लेते थे और उसमें उनको महारत हासिल थी।
बतौर मुख्यमंत्री इन्होंने कांडला बंदरगाह में फ्री ट्रेड जोन बनाया। इसके अलावा विक्रम साराभाई के साथ मिलकर के ये दिल्ली गए, वहाँ इन्होंने सरकार से पैरवी की और उसके बाद ये इनके ही कार्यकाल में 1961 में आईआईएम अहमदाबाद की नींव पड़ी। इसके बाद, इसके अलावा मुख्यमंत्री रहते हुए इन्होंने त्रिभुवनदास मेहता को गुजरात बुलवाया और वहाँ इन्हें स्टेट कोऑपरेटिव मार्केटिंग का हेड बनाया, वो संस्था जिसे आज सब अमूल के नाम से जानते हैं। इस गुजरात स्टेट फर्टिलाइजर कंपनी की इन्होंने शुरुआत की। ये बतौर मुख्यमंत्री रहते हुए ही इन्होंने केवल ये बड़े संस्थानों को बनाने का काम नहीं किया था। जब भारत इनकी वापसी हुई, भारत वापसी के बाद से ही ये लगातार चिकित्सकीय क्षेत्र में सक्रिय हो गए। इनके विवाह के बाद ये बड़ौदा के, बड़ौदा में ये सरकारी पद पर आसीन हुए। इसके अलावा कई तरीके के अलग अलग रिसर्च में इनका खूब इंटरेस्ट रहता था, जिसका चिकित्सा जगत में बहुत महत्वपूर्ण इनके रिसर्चों को माना जाता है। मुख्यमंत्री बनने के पहले इन्होंने मुंबई के उस प्रेसिडेंसी में कई सारे बड़े संस्थानों की नींव रखी। बॉम्बे का Seth Govardhan Das Sundardas medical college, King Edward seventh का जो मेमोरियल हॉस्पिटल है वो, इसके अलावा All India Institute of Medical Science है, जिस जो एम्स है उसकी परिकल्पना, जो दिल्ली में एम्स बना उसकी परिकल्पना भी इनके हिस्से में आती है। इसके साथ साथ इन्होंने पुणे, जो तब पूना हुआ करता था, अहमदाबाद, नागपुर और औरंगाबाद जैसे कई बड़े जगहों पर इन्होंने कई महत्वपूर्ण संस्थानों को बनाने का शुरुआत की या बनाने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही। कई मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की इन्होंने प्लानिंग की। टोपीवाला मेडिकल कॉलेज, लोकमान्य तिलक और नानावती हॉस्पिटल जो है वो सब इनके हिस्से में आते हैं, जो तमाम बड़े बड़े संस्थाओं और बड़े संस्थाओं की इन्होंने नींव रखवाई और इनके इनको आगे बढ़ाया। इसके अलावा 1930, 1943 और 1945 तीन बार ये इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अध्यक्ष रहे। उन्नीस सौ उनचास में लोक निर्माण के मंत्री रहे, उन्नीस सौ बावन में वित्त मंत्री रहे, उस समय का जो मुंबई राज्य था उसके। फिर जो राजनीति थी इनकी, जो पहली बार जब ये मुख्यमंत्री बने थे उस समय ये गांधी जी के डॉक्टर के तौर पर इनको जाना जाता था। स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय थे, दो बार जेल गए थे। गांधी जी के डॉक्टर होने के नाते अंग्रेजी हुकूमत की इनके ऊपर सीधी निगाह रहती थी और इनकी भूमिकाओं को महत्वपूर्ण मानते हुए इनकी गिरफ्तारी भी हुई थी। दरअसल 1960 में जब गुजरात की पहली विधानसभा के चुनाव हुए, 132 सीटों पर चुनाव लड़े गए थे, जिसमें से 112 सीटें congress पार्टी के हिस्से में आई थी। उस समय देश के प्रधानमंत्री थे पंडित Jawahar Lal Nehru. पंडित Jawahar Lal Nehru चाहते थे कि Morarji Desai गुजरात के मुख्यमंत्री बने। Morarji Desai जो कि गुजरात से आते थे, पर Morarji Desai खुद केंद्र की राजनीति से प्रदेश की राजनीति में नहीं जाना चाहते थे, वो केंद्र में बने रहना चाहते थे, पर मंशा ये भी थी कि उनके गृह राज्य में उनकी दखलंदाजी चलती रहे। इसी के चलते उन्होंने अपने खेमे के लोगों का नाम सुझाया, पर उस समय पंडित Jawahar Lal Nehru ने Morarji Desai के नाम के बाद फिर सीधे वो Jivraj Narayan Mehta के नाम पर अड़े। Jivraj Narayan Mehta वहां के पहले मुख्यमंत्री बने। 1960 में जब वो मुख्यमंत्री बने, फिर उन्नीस सौ बासठ में दूसरी बार विधानसभा के चुनाव हुए। दूसरी बार के विधानसभा चुनाव में पार्टी के हिसाब से Morarji Desai एक बार फिर सक्रिय हुए और वो चाहते वो चाहते थे कि Jivraj Narayan Mehta के चेहरे पर पार्टी चुनाव न लड़े, पर पंडित Jawahar Lal Nehru उनके नाम पर अड़े रहे और फिर से वो उसी चेहरे पर चुनाव लड़ा गया। एक सौ चौवन सीटों के लिए दूसरी विधानसभा के चुनाव हुए और उसमें congress पार्टी के हिस्से में 113 सीटें आई थी। हालांकि जो ये चुनाव था, जो दूसरी विधानसभा का चुनाव था, उसमें दूसरे दल भी ठीक-ठाक भूमिका में आए, उनके वोट प्रतिशत बढ़े, जिसके बाद ये माना जाता है कि वहाँ का जो गठबंधन की राजनीति थी उसकी नींव धीरे-धीरे उन्नीस सौ बासठ के विधानसभा चुनाव से ही पड़ी थी। दूसरी बार congress को यहाँ पे ज़बरदस्त जीत मिली और फिर जीव नारायण राज मेहता को दोबारा मुख्यमंत्री बनाया गया। जीव नारायण राज मेहता अपने काम में लगे रहे, अपनी दूरदर्शिता और जो उनकी विकासवादी सोच थी उसको वो आगे बढ़ाने में लगे रहे, पर इस बीच Morarji Desai लगातार उनके उनके लिए अवरोध बनते रहे, उनके कामों में तमाम तरीके से अड़ंगा डालते रहे। धीरे-धीरे कुछ देश में और भी राजनीतिक परिवर्तन हुए, कई अलग-अलग तरीके की बातें उठी, उसमें से एक घटना उत्तर प्रदेश से भी जुड़ी हुई है जो फिर किसी और अंक में इस पर बात होगी। पर इसके चलते फिर उन्नीस में जीवराज मेहता को अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ी और फिर उसके बाद Morarji Desai के चहेते बलवंत राय मेहता यहाँ पर मुख्यमंत्री बनाए गए। बलवंत राय मेहता की कहानी अगले अंक में, फिलहाल इस अंक में इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए। धन्यवाद।